हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका App News के सेकंड एपिसोड में। मैं इस वीडियो में हर वीक की जितने भी अपडेट्स आए हैं ऐप और इंफॉर्मेशन के ऊपर, मैं इस वीडियो में आप लोगों को अपडेट करूंगा। जैसे कि एप्पल ने बहुत सारे चाइनीज़ गेम्स को अपने ऐप स्टोर से रिमूव कर दिया और फिर फौजी की release date, pubg हो गई डिले, ट्रंप के ऑर्डर के मुताबिक आठ ऐप बैन कर दिए गए हैं और खुद ट्रंप ही सोशल मीडिया के अकाउंट से बैन हो गए।
Swami Vivekananda.
आते हैं अपने अपडेट्स के ऊपर।
Faug की release date आ गई है दोस्तों। Faug की release date Akshay Kumar ने खुद ट्विटर पे ट्वीट करके छब्बीस जनवरी को बोला है। मैंने अपने पहले वीडियो में भी बोला था कि छब्बीस जनवरी को ही रिलीज होने वाली है। ये कंफर्मेशन मैंने पहले ही अपने वीडियो में दे दिया और Akshay Kumar ने उसके बाद ट्विटर पे उस पर लॉन्च करके दिया था, क्योंकि उससे साफ पता चल रहा था झंडा फहराने के सीन से कि हाँ ये छब्बीस तारीख को रिलीज होने वाला है। तो तो देखते हैं इसको खेल के कैसा लगेगा। तो कमेंट में ज़रूर बताना कि आप इसका वेट कर रहे हैं या नहीं। दूसरी अपडेट हो गई है दोस्तों pubg के डिले होने के कारण। ऐसे बोला जा रहा है कि pubg के जो pubg मोबाइल और pubg लाइट जो दोनों वर्जन है वो दोनों वर्जन लॉन्च किए जाएंगे। काफ़ी ज़्यादा डिले हो गई है। ऐसे लॉन्च होने वाली थी जनवरी में ही, बट फौजी के कारण ये डिले होते जा रही है। फौजी के कारण वो जो लॉन्च हो रही है तो उसको और डिले कर दिया जा रहा है pubg को। और ये बहुत ही बुरी बात है कि कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं, pubg को डिले कर रहे हैं। ऐसे pubg की बात पे आए तो pubg को डिले करके मार्च कर दी गई है। इतना ज़्यादा डिले कर दिया गया है। कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके इसके ऊपर क्या ओपिनियन है। अगली अपडेट आ रही है दोस्तों watsapp की ओर से। watsapp ने एक रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया दोस्तों। watsapp ने न्यू ईयर के दिन एक पॉइंट चार बिलियन लोगों ने वॉइस कॉल और वीडियो कॉल से एक दूसरे से बातें की है, क्योंकि उस दिन सभी लोग एक दूसरे से बात कर रहे थे, हैप्पी न्यू ईयर विश कर रहे थे। इसके कारण एक रिकॉर्ड बन गया और एक पॉइंट चार बिलियन लोगों ने उस दिन एक दूसरे से बातें की। अगली अपडेट आ रही है दोस्तों यू एस की ओर से। यू एस में आठ चाइनीज़ ऐप को बैन कर दिया गया था, जिसमें से WeChat और जितने भी उसके टेंसेंट के ऐप थे, जैसे कि टिकटॉक भी, जो ट्रंप ऑर्डर के अंडर में हुआ था, जिसमें ट्रंप ने आठ चाइनीज़ ऐप को बैन किया था। तो वो चाइनीज़ ऐप ट्रंप के अंडर में हुआ था और अभी भी ये गवर्नमेंट के अंडर में प्रोसेस में चल रहा है। तो इन ऐप के ऊपर अभी भी बैन लगा दिया गया है। तो अभी भी ये गवर्नमेंट से बात चल रही है कि इसको हटाने के लिए, बट ये ऐप अभी बैन हो गई है। अगली अपडेट आ रही है दोस्तों एप्पल की ओर से। एप्पल ने अपने ऐप स्टोर से थर्टी नाइन थाउजेंड गेम को जो चाइना के थे उसको रिमूव किया है, क्योंकि वो प्राइवेसी इशू के कारण वहाँ से उसे रिलीज़ करना पड़ा, उसे वहाँ से हटाना पड़ा। क्योंकि जो हम लोग को पता है WeChat और टिकटॉक ये सब जितने भी ऐप थे वो सब प्राइवेसी इशू के ऊपर डिपेंड थे। वो सब जितने भी प्राइवेसी डाटा वगैरह थे वो वहाँ से कलेक्ट करते थे। इसके कारण थर्टी नाइन थाउजेंड्स ऐप जितने भी थे वो चाइनीज़ ऐप, वो जो ऐप स्टोर पे थे वो गेम्स वगैरह, उन लोगों को वहाँ से रिमूव कर दिया गया है।
क्योंकि एप्पल बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी मामले में और प्राइवेसी मामले में अपने कस्टमर का काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है, तो उसने ऐसा कदम उठाया और थर्टी नाइन थाउजेंड ऐप्स को वहाँ से रिमूव किया। अगली अपडेट आ रही है दोस्तों कि
Donald Trump.
Facebook और ट्विटर पे दोनों पे बैन कर दिया गया है, मतलब उनके अकाउंट को सस्पेंड कर दिया गया है। तो ये बहुत बड़ी खबर आ रही है, क्योंकि हम लोग को पता है कि जिसने आठ चाइनीज़ ऐप को और जितने भी टिकटॉक के बैंड बजा दी थी वो खुद ही बैन हो गया। और कर लो ये तुम।
Chihuahua.
तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही वीडियो कंटेंट के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, और ज़्यादा पसंद आ गया तो शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।